साथियों, मैं बहुत ही स्पेशल लाई का लड्डू बनाने का आपको रेसिपी बता रहा हूँ। इसके लिए सबसे पहले लाई को अपने को साफ़ करके लेना है और गुड़ को तोड़ लेते हैं। ये चिक्की वाला गुड़ है, आधा किलो गुड़ लिया हूँ और इसमें कम से कम 200 ग्राम पानी डाला हूँ और लाई करीबन इसमें 300 ग्राम है। तो इसमें उसको हम गैस में डाल के इसको बॉल्ड कर लेते हैं और इसको इस तरह से बॉल्ड करते हैं कि इसमें एक तार जैसे बन जाए। देखिए, जब तब तक उसको बॉईल करते रहते हैं अपन गुड़ को। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके अपने को लाई मिलाना है, पर एक बात का विशेष ध्यान देना है, यही एक टिप्स है कि जब हम गुड़ में लाई को मिलाते हैं थोड़ा थोड़ा करके, तब हमको गैस को बिल्कुल बंद कर देना है। पूरे लाई को साफ़ करके, लाई में बहुत धान रहता है, धान रहने से गले में अटकता है, इसलिए उसको अच्छी तरह से उसको साफ़ कर लीजिए। साफ़ करने के बाद उसमें मिलाइए। मिलाने के बाद अब अच्छे से मिल जाएगा, तब इसको थोड़ा सा उतारिए, हल्का सा ठंडा हो जाएगा, तब हाथ में इसको लेके उसको गोल गोल लड्डू बनाइए। देखिए शानदार ये लड्डू बनेगी और इसको आप पूजा में डाल सकते हैं, लक्ष्मी पूजा में। और तो हम लोग का ये बंगाली लोग का लक्ष्मी पूजा होता है ये पूर्णिमा के दिन में, ये दुर्गा पूजा के बाद जो पूर्णिमा पड़ता है, शरद पूर्णिमा, तो उस दिन होता है। और ऐसे दिवाली में बाकी लोग, बाकी दिवाली में जो लक्ष्मी पूजा करते हैं, आप उसमें भी दे सकते हैं। लाई का लड्डू को बहुत शुभ माना जाता है, माँ लक्ष्मी को बहुत पसंद है लाई का लड्डू। तो आप इस तरह से लाई का लड्डू बनाइए, थोड़ा हल्का हल्के जब गर्म रहेगा तो उसको बनाइए और हाथ में हल्का सा थोड़ा पानी लगा के हाथ को थोड़ा सा नरम कर लीजिए, तब हाथ में चिपकेगा नहीं और अच्छे से लड्डू बन जाएगा। और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए। साथियों, शरद पूर्णिमा 28 अक्टूबर को लक्ष्मी पूजा था, जिसका वीडियो दिखाया और इसमें किस तरह से लाई को बनाया जाता है लक्ष्मी पूजा के लिए, मैं इसको आपको दिखाया, इसका रेसिपी आपको बना के दिखाया। आप भी इसको बनाइए और इसको बना के इसको कमेंट्स करके मेरे को बताइए कैसा बना। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।